अब मैट्रिक पास वाला टीचर से आप पढ़वा रहे हैं इंटर के बच्चा को। यह जो दलानों से निकलने वाली शिक्षा थी वो आज दलालों के हाथ में फंस गया है। उन दलालों के हाथ से मुक्त करा के यह दलान वाली शिक्षा को राज्य सरकार चरणबद्ध तरीके से अधिग्रहण करे।
महोदय, माननीय सदस्य अनुरोध है कि अभी संकल्प वापस लें, बाद में बात करेंगे।
नहीं महोदय, ऐसा नहीं हो सकता है, तब मैं संकल्प वापस नहीं लूंगा। मैं जानता हूं मैं कहां खड़ा हूं, तब आप वोट करा के गिरा दीजिए। तो आप अगर इस पे आश्वासन नहीं देंगे तब तो मैं वापस नहीं लूंगा, हम बड़ा वोट से मैं गिर जाएगा, गिर जाएंगे।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। बिहार विधानमंडल का बजट सत्र चल रहा है। ऐसे में बिहार विधान परिषद में सदन की कार्रवाई के दौरान जब संकल्प को वापस लेने को कहा गया, Nawal Kishore Yadav जो कि बिहार बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, एम एल सी हैं, उन्हें तो ऐसे में आ, संकल्प वापस नहीं लेंगे, आप वोटिंग कराइए। देखिए, स्कूलों को लेकर के, विश्वविद्यालयों को लेकर के, कॉलेजेस की स्थिति को लेकर के बहस छिड़ गई और Nitish Kumar, Tejashwi यादव उस वक्त सदन में ही मौजूद थे। उस दौरान सदन की कार्रवाई के दौरान खूब बहस भी हुई। बार बार शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ये कह रहे हैं कि आप संकल्प वापस ले लीजिए, लेकिन Nawal Kishore Yadav है कि हठ पे अड़ गए और वो कह रहे हैं कि राज्य के जो बच्चे हैं उनके भविष्य को लेकर के ये महत्वपूर्ण सवाल है, विश्वविद्यालयों की, कॉलेजेस की स्थिति जो दयनीय होती जा रही है उस पर सवाल है, वोटिंग करा के आप गिरा दीजिए लेकिन मैं संकल्प वापस नहीं लूंगा। खूब गहमा गहमी का माहौल हो गया था बिहार विधान परिषद के सदन के अंदर। जरा देखिए इस वीडियो को।
यह बिहार विधान परिषद राज्य सरकार से प्रस्ताव करती है कि वह बिहार के संबद्धता प्राप्त इंटर डिग्री एवं माध्यमिक विद्यालयों का अधिग्रहण करे। सभापति महोदय, मैं यह कहना चाहता हूं महोदय इस प्रस्ताव में कि राज्य सरकार विद्यालयों के प्रति, महाविद्यालयों के प्रति, विश्वविद्यालयों के प्रति सजगता के साथ शिक्षा में विकास करना चाहती है। राज्य सरकार ने महोदय घोषणा किया कि हर अनुमंडल में हम एक डिग्री कॉलेज खोलेंगे। तमाम प्राइमरी स्कूलों को, मध्य विद्यालयों को महोदय प्लस टू में और माध्यमिक स्कूलों में उसको उत्क्रमित किया, ताकि राज्य सरकार यह चाहती है कि हमारे बच्चों को घर से नज़दीक से नज़दीक जगह पर हमारे बच्चे पढ़ सकें राज्य के।
महोदय, मैं आग्रह करना चाहता हूं और मैं कई बार मैं कहा, बिहार के शिक्षा गांव के दलानों से निकला है महोदय। जब इस राज्य में स्कूल नहीं थे, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं थे, तो बड़े लोग अपने अपने दलानों पर जगह दिया और शिक्षकों को अपने घर में रखा। ये दलानों से निकलने वाली शिक्षा है। और फिर बाद में जब उसका टेस्ट अभिभावकों को गांव में मिला तो जगह जगह पर विद्यालय खोलना शुरू किए, महाविद्यालय खोलना शुरू किए। आज जो हमारे यहाँ राजकीयकृत विद्यालय है तैतालीस चौवालीस सौ, या जो प्रोजेक्ट कन्या विद्यालय है, वो तमाम गांव के लोगों ने गवर्निंग बॉडी बना के वापस में कॉपरेशन करके बनाया है, जिससे हमारी शिक्षा चल रही है। जो हमारे महाविद्यालय हैं, आप जहां तक दूर दूर तक नजर उठाएंगे वो तमाम महाविद्यालय गांव के लोगों ने बनाया है। चाहे आप जिस महाविद्यालय का नाम ले लें, वो सब गांव के लोगों ने बनाया है। सरकार ने चरणबद्ध तरीके से स्कूलों का अधिग्रहण किया, जिसको हम राजकीयकृत विद्यालय के नाम से जानते हैं। प्रोजेक्ट कन्या विद्यालय को अधिग्रहण किया, जिसको प्रोजेक्ट कन्या विद्यालय के नाम से जानते हैं। महाविद्यालयों को अधिग्रहण किया, चाहे आप आप पटना में ही घुमा के देख ले महोदय, एन कॉलेज हो, कॉलेज ऑफ कॉमर्स हो, टी पी एस कॉलेज हो, बी डी कॉलेज हो, बी एस कॉलेज हो, जगत नारायण महिला कॉलेज हो, मतलब आप जे डी वीमेंस कॉलेज हो, या आप पटना वीमेंस कॉलेज भी कह दें, वो सरकार के बना नहीं, ट्रस्ट के बना है। महोदय, लोग बनाते रहे, उसको सुसज्जित करते रहे और चरणबद्ध तरीके से कॉलेजों का भी अधिग्रहण राज्य सरकार करती रही। पचासी के बाद से जब सामाजिक न्याय की सरकारें बनी, जो गांव गरीब वंचितों, शोषितों, दलितों, पीड़ितों, गांव और पगडंडियों के बच्चों के पढ़ाने के लिए जो कटिबद्धता जाहिर किया, उस समय से चरणबद्ध तरीके से कॉलेजों का, स्कूलों का अधिग्रहण बंद हो गया। आज महोदय, हम लोग तमाम लोग चर्चा कर रहे थे कि अनुदान नहीं मिल रहा है। जब आप हर अनुमंडल में एक डिग्री कॉलेज खोलना चाहते हैं तो आप उन्हीं कॉलेजों को अधिग्रहण क्यों नहीं कर लेते हैं? एक एक कॉलेजों के पास दस करोड़ से पच्चीस करोड़ का इंफ्रास्ट्रक्चर है, कहीं कहीं पचास करोड़ का इंफ्रास्ट्रक्चर है।
आपको मिलता नहीं। आपने इसी सदन में घोषणा किया कि तीन डिसमिल और चार डिसमिल प्राइमरी विद्यालयों के लिए कोई जमीन देगा तो हम उसको उसके बाप दादा के नाम पर रख देंगे, लेकिन आपको तीन डिसमिल भी जमीन नहीं दिया और लगभग पंद्रह हजार से अट्ठारह हजार स्कूलों को, यूनिट को बंद करना पड़ा आपको। महोदय, मैं चाहता हूं कि जिस तरह से चरणबद्ध तरीके से हमेशा कॉलेजों को अधिग्रहण होता रहा है, आप कॉलेज खोलना चाहते हैं, degree college, inter college, plus two school, इसीलिए आप उत्क्रमित कर आप उत्क्रमित करके अब मैट्रिक पास वाला टीचर से आप पढ़वा रहे हैं इंटर के बच्चा को। तो जो इंटरमीडिएट कॉलेज खुले हुए हैं आप उसी को अधिग्रहण कर लें, उसका एसेट एंड लायबिलिटीज दोनों ले लें, तो राज्य सरकार के लिए भी बेहतर होगा और शिक्षा में एक गुणात्मक विकास होगा। इसलिए मैं चाहता हूं महोदय कि सरकार यह जो दलानों से निकलने वाली शिक्षा थी वो आज दलालों के हाथ में फंस गया है, उन दलालों के हाथ से मुक्त करा के यह दलान वाली शिक्षा को राज्य सरकार चरणबद्ध तरीके से अधिग्रहण करे और राज्य में शिक्षा का विकास करे। महोदय, मैं यही मांग करता हूं राज्य सरकार से।
महोदय, जो संकल्पित विषय है माननीय सदस्य नवल बाबू का, उसके संदर्भ में तो महोदय भाषण तो हम लोग सुन ही लिए। महोदय, वस्तु स्थिति यह है कि विभागीय संकल्प संख्या एक सौ बावन अब्लिक ए एस दिनांक बारह एक उन्नीस सौ तिरानवे के नियम चार के द्वारा स्थापना की अनुमति प्राप्त एवं स्थापना की अनुमति के लिए सशुल्क आवेदित प्रस्तावित माध्यमिक विद्यालयों को राज्य सरकार द्वारा अधिग्रहण करने के संबंध में बिहार अराजकीय माध्यमिक विद्यालय प्रबंधन एवं नियंत्रण ग्रहण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी की धारा तीन तीन को विलोपित करने की कार्रवाई का राज्य सरकार ने विनिश्चय किया है। अतएव संबद्धता प्राप्त इंटर डिग्री कॉलेज एवं विद्यालयों का अधिग्रहण करने का कोई भी प्रस्ताव सरकार के समक्ष विचाराधीन नहीं है। महोदय, इसलिए माननीय सदस्य नवल बाबू से अनुरोध है कि अपना संकल्प वापस लें।
महोदय, ये बात तो हम ऐसा थोड़ी अनभिज्ञ थे कि हम नहीं जानते हैं। मैं तो वही आग्रह कर रहा हूं कि आप जब हर अनुमंडल में कॉलेज खोलना चाहते हैं, आप जो हर जगह पर उत्क्रमित कर रहे हैं विद्यालयों को, जिसके पास चार डिसमिल और पांच डिसमिल जमीन नहीं है, बच्चों को यूरिनल जाने के लिए नहीं है, उससे तो बेहतर है कि राज्य राज्य के अंदर गांव के लोगों ने इंटर कॉलेज और डिग्री कॉलेज खोला है और आप उसी कॉलेजों के जो गांव के लोगों ने खोला है उसी पर आज चमका रहे हैं। आपने कुछ नहीं खोला है डिग्री कॉलेज जनरल एजुकेशन का, और आप तो ज्यादा जानते हैं, आपका तो इलाका बड़ा पढ़ल लिखल में नाम आता है, तो इसलिए आपको तो जानना चाहिए।
इसके बाद में खत्म होगा तब सिर्फ इसे बोलना है।
महोदय, मैं यह कह रहा हूं कि यह मैं जानता था। मैं राज्य सरकार से मैं आग्रह करता हूं कि अगर आपको स्कूलों और कॉलेजों को खोलना चाहते हैं हर अनुमंडल में, तो राज्य सरकार चरणबद्ध तरीके से अधिग्रहण करे, यह मैं पुनः आपसे मैं आग्रह करता हूं। और जहां तक प्रस्ताव का सवाल है, सदन से बेहतर और कौन जगह होगा प्रस्ताव देने का। आप आश्वस्त करें कि हम इस पर विचार करेंगे, चूंकि राज्य में होता रहा है, ऐसा नहीं है कि कोई नई बात हम कह रहे हैं जिसमें पहाड़ खिसक जाना है। वही विद्यालय, उसी महाविद्यालय से आप भी पढ़ के आए हैं, उसी महाविद्यालय में भी आप भी पढ़ाते हैं, उसी महाविद्यालय से हम भी पढ़ के आए हैं, उसी महाविद्यालय में हम भी पढ़ाते हैं। थोड़ा सा तो इसका ख्याल रखिए।
माननीय मंत्री
महोदय, स्पष्ट है, अभी जब सरकार के सामने कोई भी प्रस्ताव इस तरह का विचाराधीन नहीं है तो माननीय सदस्य से अनुरोध है कि संकल्प वापस लें और आगे सरकार इस पर विचार करेगी।
हो गया। माननीय
महोदय, विचार वाला बात बहुत धीरे से बोले हैं। हम यह नहीं कह रहे हैं कि आप आज अधिग्रहण करके नोटिफिकेशन कर दीजिए। मैं तो यह कह रहा हूं कि आप इस पर विचार करें। आप सोशल जस्टिस के, सामाजिक न्याय के नेता हैं, आपकी पार्टी उसकी धारा पर रहती है। आखिर गांव के बच्चों को पढ़ाने के लिए शिक्षा में क्या है आपके पास? यही जो गांव के लोगों ने स्कूल कॉलेज खोला है। इसलिए आप पुनः विचार करें। यह सरकार से मैं जानना चाहता हूं कि इन पुरानी परंपराओं को जो इस राज्य में जिसके माध्यम से शिक्षा चला है, उसको आगे बढ़ाने के लिए आप आश्वस्त करें महोदय।
माननीय मंत्री।
महोदय, माननीय सदस्य अनुरोध है कि अभी संकल्प वापस लें, बाद में बात करेंगे।
नहीं महोदय, ऐसा नहीं हो सकता है, तब मैं संकल्प वापस नहीं लूंगा। मैं जानता हूं मैं कहां खड़ा हूं, तब आप वोट करा के गिरा दीजिए। मैं मैं तो मैं तो यह कह रहा हूं कि आप नई कोई बात नहीं है, ये पुरानी बात है। राज्य में कॉलेज और स्कूल इसी तरह चले हैं, राज्य सरकारों ने नहीं बनाया है। मैंने कहा कि यह दलान से निकलने वाली शिक्षा है, तो आप अगर इस पर आश्वासन नहीं देंगे तब तो मैं वापस नहीं लूंगा। हम बड़ा वोट से में गिर जाएगा, गिर जाएंगे।
माननीय मंत्री
महोदय, मैंने स्पष्ट कहा अपने वक्तव्य में कि अभी सरकार की नीति अधिग्रहण की नहीं है, बाद में विचार किया जाएगा। माननीय सदस्य संकल्प वापस लें।
महोदय, मैं बाद ही में विचार करने के लिए विचार सदन में तो एक विचार आया और फिर आप अपने कक्ष में विचार करेंगे। मैं यह नहीं कह रहा हूं कि आज ही आप अधिसूचना कर दें।
सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद और मैं अपना संकल्प वापस लेता हूं इस आधार पर कि इन्होंने आश्वस्त किया कि इस पर विचार करेंगे।
चलिए संकल्प अनु चलिए संकल्प अनुमति से वापस लिया गया।
तो आपने इस पूरे वीडियो को देखा है कैसे सदन के अंदर गर्माहट आ गई थी। उस वक्त नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव भी सदन के कार्रवाई के दौरान मौजूद थे, जब Nawal Kishore Yadav जो कि शिक्षकों के नेता हैं वो अपने हठ पर गए और उनकी हठ को मानना पड़ा शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर को। आपने इस पूरे वीडियो को देखा है सदन की कार्रवाई के दौरान कैसे माहौल गर्मा गया था। हालांकि बाद में सभापति देवेश चंद्र ठाकुर ने अपनी सूझबूझ से माहौल को फिर ठंडा कर दिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।